भाई और बेहनो आपने नरेंद्र मोदी जी के इंटर्व्यू देखे आज कल वो चम्चे वाले जिसमें चार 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 पाच चम्चे बैठते हैं और नरेंद्र मोदी जी से सवाल पूछते हैं तो कहते हैं तो उल्टे सीधे सवाल पूछते हैं मगर नरेंद्र मोदी जी से सवाल पूछते हैं तो कहते हैं मोदी जी आप आम कैसे खाते हो मोदी जी आप आम चील के खाते हो या काट के खाते हो मोदी जी आम खाने से पहले आप उसको धोते हो और मोधी जवाब देते है ओ चम्चो नरेंद्र मोधी कुछ नहीं करता है सब कुछ अपने आप होता है नरेंद्र मोधी को धर्ती पे परमात्मा ने भेजा है बाकी सब लोग बायोलोजिकल है माता पिता से पैदा हुए है नरेंद्र मोधी बायोलोजिकल नहीं है नरेंद्र मोधी जी उपर से तपक के आए है उनको परमात्मा ने हिंदुस्तान भेजा है परमात्मा का काम करने के लिए मज़े की बात ये है कि परमात्मा ने उनको अद अम्बानी जी की मदद करने के लिए भेजा है मगर परमात्मा ने उन्हें किसान को मदद करने के लिए नहीं भेजा मजदूर को मदद करने के लिए नहीं भेजा जाती जंगरना करवाने के लिए नहीं भेजा अजीब सी बात है भाई और बहनो अगर सच मुझ में परमात्मा ने भेजा होता तो परमात्मा कहते कि हिंदुस्तान के सबसे कमजोर लोगों की मदद करो किसानों की मदद करो मजदूरों की मदद करो गरीबों की मदद करो नरेंद्र मोदी जी के परमात्मा ने उन्हें कहा नरेंद्र मोदी जी अदानी की मदद करो हिंदुस्तान के सारे के सारे एरपोर्ट अदानी को दे दो हिंदुस्तान के पावर्स प्लांट्स को अदानी को दे दो रेलवे अदानी को दे दो 16 लाग करोर रुपे करजा माफ करो अदानी अंबानी का ये कैसे परमात्मा है ये नरेंद्र मोदी जी वाले परमात्मा है